क्या आपको मेंस के समय पेट में दर्द होता है? क्या आपको मेंस के समय कमर में दर्द होता है? क्या आपको मेंस के समय बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग चलता है? क्या आपको मेंस के समय बहुत कम ब्लीडिंग चलता है? हाँ तो घबराइए नहीं, आज मैं आपको Dysmenorrhea के बारे में सारी जानकारी दूंगा और साथ में इसके Symptoms,Cause और कुछ Homeopathic medicines के बारे में भी बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो मैं हूं Bhanu pratap, स्वागत है आपका मेरे youtube channel में। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले what is Dysmenorrhea। तो Dysmenorrhea एक ऐसी समस्या है जिसमें लेडीज एंड गर्ल्स को मेंस के समय या मेंस के पहले कमर में, पेट में, पूरे शरीर में बहुत भयानक दर्द होता है, तो उसी को हम Dysmenorrhea कहते हैं। यह समस्या एक आम समस्या है जो कि 100% में से लगभग 40% लेडीज एंड गर्ल्स को हो जाया करता है। और अगर आपको हो गया है तो घबराइए नहीं, आज मैं होम्योपैथी की चार MEDICINE के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव MEDICINE है और इसका प्रयोग अगर आप लगातार 1 से 3 महीना कर लेते हैं तो Dysmenorrhea की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं हम इसके काउज के बारे में। तो इस डिजीज़ को होने के बहुत से कारण हैं, जैसे कि अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयली फूड, नॉनवेज वगैरह का सेवन करते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा एलोपैथिक मेडिसिन्स का प्रयोग करते हैं, अगर आपके यूट्रस या ओवरी में सूजन हो गया हो या सिस्ट हो गया हो, या फिर आपको ब्रेस्ट ट्यूमर हो गया हो, फेब्रिडिनोमा का शिकायत हो गया हो, या फिर आपके शरीर में थ्रोम्बोलाइसिन हार्मोन्स की कमी हो गई हो जिसके कारण आपके बॉडी का ब्लड पूरा थक्का बन जाता है, तो इन सभी कारणों से Dysmenorrhea की समस्या उत्पन्न होती है। तो चलिए जानते हैं हम इसके Symptoms के बारे में। तो इस डिजीज को हो जाने के बाद पेट में, कमर में, पूरे शरीर में बहुत भयानक दर्द होता है। इसका व्याख्या वो लड़कियां ही कर सकती हैं जिनको यह दर्द होता है। मितली भी साथ में आने लग जाता है, बहुत ज़्यादा उल्टी होने लग जाता है, फीवर बहुत तेज़ आता है, पूरा शरीर एक समय ऐसा आता है कि एकदम कमज़ोर पड़ जाता है और लेडीज़ को चलने का भी हिम्मत नहीं रह जाता है। इससे लेडीज़ बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करते हैं। तो ये सभी Symptoms उभर कर सामने आते हैं, तो घबराइए नहीं। आज मैं होम्योपैथी के चार MEDICINE के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव MEDICINE है और इसका प्रयोग अगर आप 1 से 3 महीना लगातार कर लेते हैं तो Dysmenorrhea की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं हम इसके Treatment के बारे में। तो पहली MEDICINE का नाम है ऑरम म्योर नेट्रोनेटम 200 नंबर। इसे दो दो बूंद 3 बार ऐसे ही जीभ पर लेना है। यह जेनाइटल ऑर्गन के लिए रामबाण दवा है। दूसरी MEDICINE का नाम है पल्सेटिला 200 नंबर। इसे भी दो दो बूंद 3 बार ऐसे ही जीभ पर लेना है। यह MEDICINE भी अपने आप में बहुत ही शक्तिशाली MEDICINE है। तीसरे MEDICINE का नाम है कोलोफाइलम 200 नंबर, जो कि बालिकाओं में होने वाले Dysmenorrhea में बहुत अच्छा काम करता है।
चौथी MEDICINE का नाम है मेंसोल सिरप। इसे दो दो ढक्कन तीन बार ऐसे ही लेना है। यह चारों MEDICINE बहुत ही इफ़ेक्टिव MEDICINE है और इसका प्रयोग अगर आप एक से तीन महीना लगातार कर लेते हैं तो Dysmenorrhea की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो एक ज़रूरी नोटिफिकेशन है कि अगर आपको यह MEDICINE चाहिए तो आप ऊपर दिए गए नंबर पर कॉल करें, मैं आपको यह MEDICINE डिलीवर करवा दूंगा, वो भी मार्केट से सस्ते रेट में। तो चलिए जानते हैं इसके डाइट इंस्ट्रक्शन के बारे में कि क्या सावधानियां रखनी चाहिए, क्या सावधानियां नहीं रखनी चाहिए। तो जितना हो सके उतना आप ऑयली फूड, नॉनवेज वगैरह का सेवन ना करें। जितना हो सके उतना आप हरी साग सब्जियां, रेशेदार फल वगैरह खाएं और जितना हो सके उतना आप मेंस के समय बॉटल में गर्म पानी भर लें और उससे पेट की सिकाई करें ताकि आपको दर्द से राहत मिले। तो आशा करता हूं कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। और वीडियो से रिलेटेड कोई क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तब तक के लिए धन्यवाद।